से सवाब लम्धुनम में बहुती आश्यक है जोबी आखने तरह किसी भी प्रकातस इस देख लेजी हमें साथ सुखित रहता है और जीवन में उनलती करता है आत्म निर्भर रहने के लिए हमें सकारात्मा परियत्म करने की आवश्यक्ता है तो आईए जानते हैं इस आत्म निर्भरता के पाठ के मादन से हम क्या सीख सकते हैं क्रिष्ण मूर्ती ही स्री कंठष्य मित्रे आस्था क्रिष्ण मूर्ती अब स्री कंठष्य इसको अलग अलग करेंगे विद्याथ के तो में पता चलेगा स्री कंठ है और उप्षे क्रिष्ण मूर्ती और चे मिक्स और श्री कंठ मिंट्रे मिंट्रे दिवचन है कैसे नपुन सब्लिंग होता है विद्याथ क्यों मित्रम मित्रे और मित्रानी तो यहां पर मित्रे यूज गया तो यह दिवचन है तो क्रिष्ण मूर्ती और श्री कंठ दो मित्र थे आस्ताम का वनों थे आस्ताम दिवचन है आसीट आस्ताम देखे आसीट और आस्ताम यह क्या है क्रिया है दिवचन की क्रिया है पर्थम्पुस दिवचन की लिया है और पर्थम्पुस कौण श Daly से कृष्म मूotes ऑप्र श्रीकंट दो मितर ठीScript अब नेक्स्ट स्रीकंठ से में समन्ध कार्ण के सस्टी विभक्ति एक वज़ंड शिरिकंट के सस्ति विवक्ति होता है उसमें समंद्रकारक होता है और समंद्रकारका चिल क्या होता है काके की तो स्रीकंट के पिता सम्रिद्ध आशित सम्रिद्ध थे, सम्रिद्ध का भू सभी प्रकार से उनके पास में सम्रिद्ध था थी, संपन्न था थी, धन, धान की कोई कमी नहीं थी अतै इसलिए तस्धे भवने उनके भवन में सर्व विधानी सम्रिद्ध काल के सुख साधन आशन थे इसलिए उनके भवन में सब परकाल के सुख साधन थे, आशन यहां पर आशन देखे प्रथम पुस बहुचन है आशन आसितेग वचन, आस्तामदीवचन और आसनग भवचन, अब आसनग भवचन किसके लिए आयाा है सर्व विधानी सुखषादनानी के लिए, बैसाब करकार की सुखषादन, आसनग मतलब थे अब आगे तस्मिन विसाले भवने तस्मिन विसाले भवने तीनों सब्दों में अधिकरण कारक है अधिकरण कारक का चिन होता है मेंपर अब यहां पर भी मेंपर यहां पर भी मेंपर जो समान विभक्ति होती हैं समान कारक होते हैं तो अंतियम सब्द से पहले जो समान बिभक्ति होती हैं उनका जो कारक्चिन होता है उसका लोग हो जाता है कैसि आगे देखते ही आप देखिए इसका क्यारत हुआ तस्विम कारत हुआ उस में विशाले का विशाल में और भवने का भवन में तीनों सब्दों में कारक्चिन लगाया गया में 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 तो अंतिम सब्द में जो कारक्चिन है अधिकर्ण कारक्चिन में पर अंतिम सब्द में रखेंगे और पहले वाले सब्दों में कारक्चिन का लोग कर देंगे तो हमारा हिंदी अर्थ इस पर हो जाएगा ऐसे उस विशाल भवन में ऐसे हिंदी में आर्थ करेंगे उस विशाल भवन में चत्वारिन सत्मिंश 40, 40, स्थम्भा, पिलर, पिलर्च, खंबे, आसन थे, आसन भववचन है, आसी, आस्ताम आसन, आसी टेगवचन आस्ताम देवचन और आसन भववचन उस विशाल भवन में 40, खंबे थे, ठीक है, अब तस से अस्थादस प्रकोष्थ हिसु, उनके, अस्थादस मिंश ऐथाए, एटीं, उनके अथाए प्रकोष्थ हिसु कमरों में, इंदा रूंस, उनके अथाए कमरों मे पंचास फिप्टी गौाप शाव विंडोज खिड़कियां तो उनके अठारे कमरों में पचास खिड़कियां थी और ड्स चत्वाइनस चाहर चाहर दीक में चालीश ओटीफोर द्वाजाइं दोज के इने गवलस दर्वाज शट्रिण सत्रिण दुद्ध विजनानि शट्ट में रिंच छ्य 36 36 बिजली के पंखे आशन थे दोबाया देखिए उनके अठारे कमरों में 50 खिड़किया चम्वालीस धर्वाजिन 36 बिजली के पंखे आशन में थे तत्र वहां दस सेवका निरंद्रम कारियम कुर्वंतिस में वहां दस सेवक निरंद्र कारिय करते थे कुर्वंतिस में करते थे तो वहें भूत कारिया बन जाती है ठीक है तो वहां दस सेवक निरंद्र कारिय कर रहे थे कुर्वंतिस में करते थे या कर रहे थे परन लेकिन कृष्ण मुर्ते माता पीटा ज्य निर्धनाओ कृष्ट दमपतती लेकिन कृष्ण मूर्ती के माता और पिटा निर्धन किसान दमपती भी मिंश पति और पत्युझ लेकिन कृष्ण मूर्ती के माता और पिता गरीब किसान दंपती थे तस से ग्रहेम आडंबर विहेनम उनका घर आडंबर रहिट और साधारनम चैयाशी और साधारन था उनका घर आडंबर रही था आडंबर इस दिखावे के बिना बिना दिखावे के आवर साधारनम चैये साधारन आशीप मिन्स था ठीक है अब एक बार इस परग्राधा अनवाद और देखते हैं कृष्ण मूर्ती आवर स्रीकंट मित्र थी स्रीकंट के पिता सम्रित थी इसलिए उनके भवन में सब प्रकार की सुख शाधन थे उस विशाल भवन में 40 खंबे थे उनके 18 कमरों में 50 खिड़कियां चम्वानिस दर्वाजे 36 बिजली के पंखे थे वहां दस सेवक निरंतर कारिये कर रहे थे लेकिन कृष्ण मूर्ची के माता और पिता निर्धन किसान गंपती थे उनका घर आडंबर रहिट और साधारण था और साधारण था एकदा स्रीकंट है तेन से प्राते नव वादने तस से ग्रहें एगरच एकदा मिंस एक बार स्रीकंट तेन से उसकी साथ उसकी साथ से मिंस साथ तेन उसकी तुस एक बार स्रीकंट उसके साथ प्राते सुभए नव वादने नो वजे तस से ग्रहें उसके घर एगरच त गया एक बार स्रीकंट उसके साथ सुभए नो वजे उसके घर गया एगरच तो एगरच यह क्रिया है और इस क्रिया का करता क्या है स्रीकंट है और जो सहे ये सब्दा आता है इससे पहले थर्टिया विबगति आती हैं तर्टिया विबगति में इस करण कारद आता है यह जह यह रखना है और नई से देखिए नव वादने में नो वजे तस से ग्रहें उसके घर तस से इसमें तट्सप्द है सश्टी विवक्ति वच्ण समन्दकारत तट्से में उसका उसकी उसके तो आगे वाले सब्द के अनुचान का केखी का परियों करेंगी तो देखें एक बार स्रीकंट उसके साथ सुबह नो बजे उसके घर एगर्षत गए तर्ट्र कृष्ण मूर्ती तट्से माता पीटा जेत शवच्ट्या स्रीकंठ से आधिःत्यम केत्तर ऊप्रेश वहाँ कृष्ण कृष्ण मूर्ती कि ने तस्सें उसके माता ओर पिता कि वहां कृष्णमूतिंग और उसकी माता पिता ने सव सक्तिया अपने सामर्थ से स्रीकंठ का आथिध्यम कुरुवन आथिध्य किया उनका आदर किया उनका आदर किया सदकार किया दुबरावर देखिए वहां कृष्णमूति और उसकी माता पिता ने अपनी सामर्थ के अनुसार स्रीकंठ का आथिध्य किया एतत दรिश्वा यहें देख करकी द्रिश्वा में कत्वा करते हैं मुल्धातु क्या होगी द्रिश मिंस देखना और कत्वा लिगा देंगे विडियारतियो तो क्या हो जाएगा द्रिश्वा दिश्ट्वा मिन्स देख कर एतत मिन्स यहे यहे देख कर स्रीकंट है स्रीकंट ने एकतियत कहा एकतियत कहा, मित्र एहम भवताम सत्यकारें संतुस्त अस्मी मैं आखके सत्यकार से संतुस्त हूँ, अस्मी मिन्स हूँ, इसको अलग-अलग करेंगे, संदी विछेट करके, तो संतुस्त है, और फिर आगे अस्मी, अस्मी का मतलब हूँ, संतुस्त है मिन्स संतुस्त है, मैं आखके सत्यकार से संतुस्त हूँ, केवलं इदम एव, केवल यही मम दुखं मेरा दुख है, कि तव ग्रहे एको अभी भ्रत्यनास्ती, कि तुमारे घर पर एक भी नोकर नहीं है, तो यहां पर एक हैं और अपी, अपी मन मिन्स भी और एक मिन्स एक, ठीक है, तो तव ग्रहे तुमारे घर पर एक भी भ्रत्य सेवक, शेवक ज्यानोकर नास्ती नहीं है, नास्ते में विदेवक संदी है, नेधन अस्ती, ने मिन्स नहीं, अस्ती मिन्स है, नहीं है, मम सत्कार आए, मेरे सत्कार के लिए, इसमें अधिक वहाद, संपर्दान का रहा है, संपर्दान के लिए, चत्रती विवक्ती जैसी राम आए, वेसे ही सत्कार आए, तो मम मेरे सत्कार आए, सत्कार के लिए, भवताम बहु कस्तम जातम, आपको बहुत कस्त हुआ, जात मिन्स हुआ, मम गरहे तु मेरे घर पर तो बहवे बहुत करम करा काम करने वाले संथी हैं कर्ण करामिस करमचारी भी बोल सकते मेरे गरहे घर पर तू तो बहुत कर्मचारी संथी है मेरे घरपर तो बहुत कर्मचारी एक बार इस परिग्राप का अनुवार देखते हैं, एक बार स्रीकंट उसके साथ सुबह नो बजे उसके घर गया, वहां कृष्ण मूर्थी और उसके माथा पिता ने अपने सामर्धे के अनुसार स्रीकंट का आथित थे, कि यह देखकर स्रीकंट ने कहा, मित्र मैं आपकी सतकार से संदुष्ट हूँ, केवल यही मेरा दुख है कि तुमारे घर में एक भी नोकर नहीं है, मेरे सतकार के लिए आपको बहुत कस्थ हो गया, मेरे घर में तो बहुत करमचारी हैं, इस प्रकार से अर्थिसपस्ट को, वित्यार कि प्रतेक सब्द के बारे में जानेंगे, तो हम अर्थ भोत ही अच्छी तरह से देख लेंगे, अब विभक्ति के अनुसार इनका अर्थिसपस्ट करते हैं, देखे सबसे पहले तस से यहां तक पहले लाइंगा हमने अर्थिसपस्ट क्या कि एक बार स्रीकंट उसके साथ सुबह नो बजे उसके घर गए, ठीक है, अब वहां क्रिश्न मूर्देने और उसके माता पिताने, सव सक्प्या यहां तर्टया विभर्थी एक जाएंगे हैं। कि मति सब्ध होता है उसी प्रकार से स्वय मिंश अपनी और सप्टी अपनी सथ्टि के अनुसार स्री कंठा से श्रीकंठा आतिथे किया आतिथे मिंश आदर सतकाई और प्रत्मपू सकता हैं कि अधर्श्वा यह की निदेख निद कर इंद तक्साथ इंद सर्फिक zijंद ने कहा ह00 अधिय था में आफ इलाइटम से कट्वे सब्यक्रीप मैं आपकी सत्कार से तर्त्या विवक्ति में करन कार्क होता है। भाउता में स्श्ती विवक्ति प्होचन है स्थी विवक्ति में समयंदकार्क होता हैं। होता है कार्क जी कि तो मैं आखी शत्तकार से में संदीव इस्ञाइब की देखें इदम कि यह है हिए केवल यह ही मंदुखम मेरा तो है यत मिंच की तब तुम्हारे ग्रहे घर में एक अपी इक भी भृते नासी नोकर नहीं है भृते में सेवत या नो के लिए मेरे सद्कार के लिए आपको बहु कस्टम बहुत बेस्ट जातम हुआ मेरे घर में तो बहुत करमचारी है इस प्रकाश तो विद्यात्यों यदि आप कोई वीडियो पसंद आया तो आप लाइक कीजी सेर कीजी कमेंट कीजी सब्सक्राइब कीजी धन्यवाद